नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल rightwaystudy में। दोस्तों आज के कुछ मैथ के क्वेश्चन हैं जिनको मैं बताऊंगा और जिनको सॉल्व करने के जो है बहुत ही आसान तरीके बताऊंगा। तो बिना किसी देरी के चालू करते हैं सेशन को। आज का पहला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। तो इसमें क्या करेंगे, आपको पहले मैं इसको जो है थोड़ा डिटेल बताएंगे और फिर हम जो है इसको शॉर्ट ट्रिक बताएंगे। तो क्वेश्चन आपका है x, x plus one upon x equal to three दिया हुआ है और मान पूछ रहा आपका है x square plus one upon x square का, ठीक है, ये मान पूछ रहा है। तो इसमें क्या करेंगे हम कि जो आपका दिया हुआ है ये इधर वाला, तो इसका यदि हम वर्ग कर दें दोनों तरफ तो क्या हो जाएगा ये हमारा x square plus one upon x square plus two into x into one upon x square, और इधर भी वर्क करेंगे हम तो इधर हमारा नौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। इससे ये हम कैंसिल कर देंगे, इससे हम क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे, तो हमारा निकल के क्या आएगा, x square plus one upon x square plus two equal to नौ, ठीक है, नौ आ जाएगा ना। और आगे क्या करेंगे, x square plus one upon x square बराबर ये जब उधर जाएगा हमारा तो इधर कितना बचेगा, सात बचेगा। तो हमारा जो मान आएगा वो कितना निकल के आएगा, सात आ जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं हम इसको शॉर्ट ट्रिक। अब हमारा क्या है कि मान पूछ रहा है कितना, x square plus one upon x square का, तो इसको सीधे हम क्या कर देंगे, जो भी आपका यहाँ पे मान दिया हुआ है इसका हम क्या कर देंगे, वर्ग कर देंगे। तो तीन आपका दिया हुआ है, तीन का स्क्वायर और जो भी आपका यहाँ पे स्क्वायर में दिया हो उसको घटा देंगे। तो तीन त्रिके नौ माइनस दो, तो आपका कितना निकल के आएगा, सात निकल के आएगा, ठीक है। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आशा करता हूँ कि दोस्तों ये समझ में आप लोगों के आया होगा। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा। तो x one upon x minus five दिया है, मान आपका पूछ रहा है x square plus one upon x square equal to ये, ये क्वेश्चन आपको दिख रहा है। तो क्या करेंगे कि इसका हम स्क्वायर कर लेंगे, क्या कर लेंगे, स्क्वायर कर लेंगे, ठीक है। अब क्या है, ये हमारा हो जाएगा पच्चीस, पचम पच्चीस। अभी क्या था कि यहाँ पे दोनों में प्लस प्लस था, तब क्या किया थे, घटाए थे। अब इसमें क्या करेंगे हम, जोड़ देंगे, क्या कर देंगे, जोड़ना पड़ेगा, तो ये आपका ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। दोस्तों अगर इसके पहले वाली हमारी क्लास को नहीं देखे हो तो आई बटन पे क्लिक करके उसको देख सकते हो, वहाँ पे मैं इसके बेसिक कंसेप्ट को बताया हूँ, ठीक है। तो यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर फटाफट। अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया हुआ है देख लीजिएगा।
तो ये आपका क्वेश्चन रहा। तो क्या करेंगे, जो आपका x plus one upon x बराबर दो दिया हुआ है, ये आपका दिया हुआ है, तो इसमें क्या करें हम कि x बराबर क्या रख लें और इस x बराबर क्या रख लें कि हमारा दो निकल आए। तो हम x बराबर एक लेते हैं तो एक प्लस वन अपॉन एक, ठीक है। तो इसका मान कितना आएगा, एक प्लस एक तो हमारा एक ही रहेगा, तो ये हमारा कितना जाएगा, दो आ जाएगा। अब हमको मान किसका चाहिए है, मान हमारा जो है x की पावर बारह माइनस वन अपॉन एक्स की पावर बारह। तो यदि हम x की जगह पे एक रखेंगे तो एक की पावर बारह करें माइनस एक की पावर बारह कर देंगे तो इसका मान आपका एक ही रहेगा और ये एक ही रहेगा। तो एक से यदि हम एक कैंसिल कर देंगे तो कितना निकल के आएगा, जीरो निकल के आएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन आपकी जो स्क्रीन पे आ रहा होगा, तो अगला क्वेश्चन आपका है x square x square plus one upon x square बराबर आपका दिया हुआ है दस दिया हुआ है। कितना दिया है, दस दिया है। तो सेम इसको यही कर लेंगे हम, आपका जो दस है दस का स्क्वायर कर लेंगे, दस का स्क्वायर कर लेंगे और दोनों तरफ आपका प्लस प्लस है तो हम क्या करेंगे, दो को कम कर देंगे, तो आपका निकल के आएगा नाइन्टी एट, नाइन्टी एट निकल के आपका आ जाएगा। ठीक है, तो चलते हैं हम फटाफट अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि x plus one upon x ये माइनस टू माइनस टू, तो कह रहा आपका x की पावर p plus x की पावर q का मान ज्ञात करना है। तो क्या करेंगे कि जो आपका ये वाला है इसको हम सम मानेंगे, इसको सम मान लेंगे और इसको विषम मान लेंगे। इसको क्या मानेंगे, विषम। तो क्या होगा कि हम x बराबर माइनस एक ले लेते हैं, x बराबर कितना, माइनस का एक, तो ये भी हमारा माइनस का एक हो जाएगा, तो कितना आएगा, दो निकल के आएगा, वो भी आपका माइनस का दो। तो मतलब ये हुआ कि हम यदि x बराबर माइनस एक ले लें तो हम समीकरण में मान निकाल सकते हैं किसका, x की पावर p और प्लस x की पावर q का, x की पावर q। तो ये माइनस की पावर जो आपका एक है और ये आपका सम हो गया प्लस आपका ये माइनस वन, अब ये q जो है ये माइनस की घात है, तो ये यदि हमारा सम है, ये सम हमारा p जो है हमारा सम है, तो इसका जो प्लस अंदर दिया था, ये आप जो माइनस दिया था ये वाला, ये जो माइनस हमारा है अंदर वो प्लस हो जाएगा, लेकिन ये आपका कैसा रहेगा, माइनस रहेगा। तो ये आपका आंसर इसका आएगा जीरो। ये ध्यान रखना, यदि घात आपकी जो है पावर आपकी विषम है, पावर विषम है तो अंदर का मान जो होगा वो माइनस का निकल के आएगा। कैसा निकल के आएगा, माइनस का निकल के आएगा। ठीक है, तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन क्या आपका दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दोस्तों आ रहा है, इसको सॉल्व करिएगा। तो हम करते हैं x plus one upon x equal to दो, तो कह रहा है x की पावर सात प्लस वन अपॉन एक्स की पावर पाँच का मान ज्ञात करना। तो सेम वही तरीका ये आपका है कि हम x बराबर एक ले लेते हैं और ये एक हो जाएगा तो ये दो निकल के आ जाएगा। तो इसका मतलब हम x बराबर कितना ले लें, एक ले लेते हैं, ठीक है। अब हमका मान किसका निकालना है, मान निकालना है x की power seven plus one upon x की पावर फाइव। तो हम यहाँ पर x की पावर सेवन और प्लस वन अपॉन एक्स की पावर, सॉरी यहाँ पे आपका हो जाएगा एक, यहाँ पे कितना होगा, एक होगा, एक की पावर फाइव। तो ये आपका निकल के कितना जाएगा, ये भी आपका एक हो जाएगा, ये भी एक हो जाएगा, तो आंसर आपका आएगा दो। कितना आएगा, दो आएगा, ठीक है। तो आपका फटाफट हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और आशा कर रहा हूँ कि दोस्तों ये सेशन आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। ये सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि जानकारी जो है जितना आप लोग शेयर करेंगे उतना ही दोस्तों जो है आप लोगों को नॉलेज बढ़ेगा। तो क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे आ रहा है x plus one upon x बराबर दो। तो दोस्तों ये क्वेश्चन है, इसमें भी आपका x बराबर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। मान आपको कितना चाहिए, किस कितने का निकालना है, x की पावर 2014 प्लस वन अपॉन एक्स की पावर 2015, ये आपकी दी हुई है, ठीक है। तो अभी मैंने पीछे बताया कि अगर हमारा x की पावर चाहे जितनी हो तो वो उतना ही रहता है। तो हम x की पावर एक आपका है, एक की पावर 2014 प्लस एक की पावर 2015, 2015, ठीक है। तो हमारा एक की पावर चाहे जितनी हो जाए उसका मान कितना रहेगा, एक ही रहेगा। इसी प्रकार से इसका मान भी आपका एक ही रहेगा, ठीक है। तो आंसर आपका निकल के आएगा दो। कितना निकलेगा, दो। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके बताइए कि ये वीडियो कैसा आप लोगों को लगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।